नमस्कार साथियों, VIMLENDRA CLASSES में आपका स्वागत है। UP लेखपाल 2022 जरूरी दस्तावेज, 100% सटीक विश्लेषण। 85 प्लस क्यों नहीं जा रही है कटऑफ, कटऑफ क्यों कम जाएगी, डीवी में कितने हजार विद्यार्थी शामिल होंगे, डीवी क्यों करवाई जाती है, डीवी कहाँ से होगा, सबके बारे में हम चर्चा करेंगे। आप वीडियो में बने रहिए। कहीं ना कहीं बड़े चैनल वालों की फाइनल कटऑफ हाई होती है, क्योंकि इन्हें कोर्स को बेचना होता है। जब आप पेट की परीक्षा दिए थे तो यही लोग बता रहे थे कि पेट की कटऑफ 35 से 40 के बीच रहेगी। जब आप एनटीपीसी सीबीटी वन की परीक्षा दिए थे तो यही लोग बता रहे थे कि एनटीपीसी सीबीटी वन की कटऑफ 45 प्लस रहेगी। ठीक है, क्या कटऑफ इतने पे जाके रुकी? नहीं रुकी ना। तो कहीं ना कहीं अब ये लोग मुख्य परीक्षा, लेखपाल की जो मुख्य परीक्षा है उसकी कटऑफ 85 प्लस बता रहे हैं। इनका एक ही मकसद है कि आप, आपको ये लगे कि मेरा सिलेक्शन नहीं होगा, अब हमें कोई दूसरी तैयारी करना चाहिए। ठीक है, बड़े चैनल वालों की मंशा यही है कि आप दूसरी तैयारी कीजिए और आके हमसे कोर्स को खरीदिए और हमें राजा बनाइए। ठीक है, इनकी यही मंशा है। कटऑफ 85 प्लस नहीं जा रही है। मैं कटऑफ से रिलेटेड 2-3 वीडियो बनाकर इसे एकदम क्लियर कर लिया हूं कि कोई एक भी इंडिविजुअल बच्चा नहीं कमेंट किया है कि कटऑफ, अ, मेरा 85 नंबर है। कोई एक भी बच्चा नहीं कमेंट किया है कि मेरा 85 प्लस है। ठीक है, इससे तो एक अंदाज़ा हो गया है, 200 से 400 लोग तो कमेंट किए ही होंगे मेरे चैनल पे एक एक वीडियो में, जिससे अंदाज़ा हो गया है कि कटऑफ 85 प्लस नहीं जाएगी। मैक्सिमम बच्चे 60 से 75 या 80 के बीच में हैं जो जनरल के हैं। कमेंट वही कर रहे हैं, एक्टिव वही लोग हैं जो बॉ-, अ, बॉर्डर लाइन पे हैं, जो कट ऑफ पे हैं, जो, अ, 75 से 77 के बीच में है जनरल में, ल-, करीब वही लोग ज़्यादा कमेंट कर रहे हैं। जो कट ऑफ में आ रहे हैं कहीं ना कहीं वही बार-बार वीडियो को देख रहे हैं। ठीक है, वो वीडियो क्यों देखेंगे? जिनका 60 से कम होगा वो वीडियो क्यों देखेंगे? जो जनरल कैटेगरी का होगा और जिनका 60 से भी कम नंबर है वो मेरा वीडियो क्यों देखेंगे? उन्हें तो पहले से ही लग गया कि मेरा नहीं होना है, तो बार-बार कट ऑफ की वीडियो नहीं देखेंगे। बार-बार वही लोग, अ, अ, देख रहे हैं जो बॉर्डर लाइन पे हैं। ठीक है, इससे एक आइडिया हो गया है कि वही व्यूअर्स हैं जो बार-बार, अ, वीडियो को देख रहे हैं, कट ऑफ की वीडियो वही देख रहे हैं जो बॉर्डर लाइन पे हैं। ठीक है, इससे एक आइडिया हुआ कि 85 प्लस कट ऑफ नहीं जाने वाली है। रही बात ज़रूरी दस्तावेज का, ज़रूरी दस्तावेज क्या-क्या लगेगा?
जात प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र और ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट कब का होना चाहिए? चार फरवरी 2022 इसके पहले का होना चाहिए। क्यों होना चाहिए पहले का? lekhpal फॉर्म फिल करने के लास्ट डेट जो था चार फरवरी 2022, उसके पहले का दस्तावेज होना चाहिए, ठीक है। जात प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, ईडब्ल्यूएस, ये कहाँ का होना चाहिए? राज्य सरकार द्वारा प्रमाणित होना चाहिए, ठीक है। ये आपका क्लियर कर दिया। रही बात डीवी में कितने हजार विद्यार्थी शामिल होंगे, तो डीवी में अगर डेढ़ गुना बुलाए जा रहे हैं तो बारह हजार पाँच सौ, और अगर दो गुना बुलाए जा रहे हैं तो कहीं ना कहीं सोलह हज़ार के आसपास, सोलह हज़ार। अगर तीन गुना बुलाए जाएंगे तो कहीं ना कहीं तीन गुना बुलाए जाएंगे तो यही लोग चौबीस हज़ार के आसपास जाएंगे। हमें नहीं लगता तीन गुना बुलाए जाएंगे, डेढ़ गुना या दो गुना विद्यार्थी बुलाए जाएंगे डीवी के लिए। रही बात और कौन-कौन सा फैक्टर है कट ऑफ कम जाने का, तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, मैं वो फैक्टर रखा हूँ कि कट ऑफ क्यों कम जाएगी, ठीक है। रही बात डीवी के लिए क्या कट ऑफ रहेगा, जनरल की तिहत्तर से पचहत्तर के बीच है अगर जिसका भी नंबर, वो एकदम निश्चिंत हो जाए क्योंकि वो डीवी के लिए ज़रूर बुलाए जाएंगे। ओबीसी इकहत्तर से तिहत्तर के बीच, ईडब्ल्यूएस सत्तर से बहत्तर के बीच, एससी अड़सठ से सत्तर के बीच, एसटी पचपन से सत्तावन के बीच। जो फाइनल कट ऑफ रहने वाली है कहीं ना कहीं पचहत्तर से सतहत्तर के बीच जनरल की, ओबीसी की चौहत्तर से छिहत्तर के बीच, ईडब्ल्यूएस की बहत्तर से चौहत्तर के बीच, एससी की उनहत्तर से इकहत्तर के बीच, एसटी की सत्तावन से साठ के बीच, फिजिकल हैंडीकैप की अट्ठावन से साठ के बीच, एक्स सर्विसमैन पचपन से साठ। रही बात महिला की, महिला की जो कट ऑफ रहने वाली है फाइनल कट ऑफ इकहत्तर से बहत्तर के बीच अगर नंबर है आपका तो आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट होगा, आपको कोई नहीं रोक सकता है, ठीक है। इतनी बात हम बता दिए। रही बात डॉक्यूमेंट का, क्लास टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, बहुत, आ, जो लोग बहुत पहले हाई स्कूल इंटर कर चुके हैं तो उनका सनद भी लगेगा, क्योंकि पहले सनद अलग आता था, रिजल्ट पहले और अंक वाला प्रमाण पत्र अलग आता था, ठीक है, मार्कशीट। तो अब दोनों आता है एक साथ, ठीक है, इसका बहुत ध्यान रखिएगा आप। चार जीरोक्स रख लीजिएगा original, valid ID proof, Aadhaar card, voter ID. बार बार हमारे भाई कमेंट करते हैं कि सर मेरे पास एक ही वैलिड आईडी प्रूफ है, क्या करें? तो अभी आपके पास समय है, अगर आ, आधार कार्ड में एरर है तो हाई स्कूल की मार्कशीट से आप एरर को सही करा लीजिए, ठीक है। रही बात वोटर आईडी की, तो आप देख लीजिए जिला स्तर पे बन जाता है, ठीक है, उसे किसी तरीके से बनवा लीजिए।
पेट सर्टिफिकेट, एप्लीकेशन फॉर्म, ये दोनों ज़रूरी दस्तावेज हैं। O B C S C S T का सर्टिफिकेट लगे, कास्ट सर्टिफिकेट, ये कब का होना चाहिए? चार फरवरी चार फरवरी 2022 के पहले का होना चाहिए, ठीक है। अगर आपका इसके बाद का है तो आपको वरीयता नहीं मिलेगी, ठीक है, तो आपको वरीयता नहीं मिलेगी, आपको जनरल जनरल कैटेगरी के थ्रू फाइट करना रहेगा। फ़ोटो आठ से दस फ़ोटो लगनी है, ठीक है। रही बात एफिडेविट, एफिडेविट क्यों लगता है? बहुत हमारे भाई कमेंट किए कि सर मेरा हाई स्कूल में पिता का नाम ये फला था और इंटर में पिता का नाम फला हो गया। तो आप घबराइए ना, आपको पंद्रह से बीस दिन का मौका मिलेगा जब आप DV करवाएंगे कि आप सुधार कर लीजिए। उससे पहले मैं बता रहा हूँ कि आप लोग सुधार कर लीजिए, क्यों मौका ढूंढ रहे हैं? अगर वो एरर पंद्रह दिन में नहीं सही हुआ तो क्या करेंगे आप? अभी तो आपके लिए मौका है, तो आप लोग उसे सही करा लीजिए। रही बात अगर थोड़ा बहुत एरर है तो एफिडेविट पे आप लिखवा लेंगे कि मेरा हाई स्कूल के मार्कशीट में ये है, इंटर में ये हो गया है, ठीक है, और उसमें तहसीलदार का हस्ताक्षर होगा तहसील से एफिडेविट में, तो कोई दिक्कत नहीं है। lekhpal वेरीफाई कर देगा, तहसीलदार वेरीफाई कर देगा, तो आपके डॉक्यूमेंट में कोई दिक्कत नहीं है। मेडिकल सर्टिफिकेट सरकारी अस्पताल से। रही बात निवास प्रमाण पत्र, तो निवास प्रमाण पत्र सभी के लिए ज़रूरी है। और रही बात करेक्टर सर्टिफिकेट का, तो ग्राम प्रधान के स्टाम्प पे होना चाहिए, M P M L A के स्टाम्प पे होना, दो करेक्टर सर्टिफिकेट होना चाहिए। रही बात कट ऑफ क्यों कम जाएगी, जो कट ऑफ कम जाने का जो फैक्टर है, कहीं ना कहीं आप लोग कह रहे होंगे धांधली हुई है, हम मान लेते हैं धांधली हुई है, लेकिन सार्वजनिक तरीके से धांधली नहीं हुई है। मान लो कोई धांधली से पाँच सौ हज़ार सीटें ले सकता है, ठीक है, तब भी कट ऑफ जो मैं बताया हूँ एक या दो नंबर का फ़र्क पड़ेगा, ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, कट ऑफ अस्सी के अंदर रहेगा, ठीक है। जो सबसे मेन फैक्टर है कट ऑफ कम जाने का, कहीं ना कहीं अगर यूपीएसआई की वैकेंसी पहले फाइनल हो जाती है lekhpal से, तो लोग lekhpal क्यों करेंगे? lekhpal में प्रमोशन तीस साल बाद होता है। अभी आप देख ही रहे हैं चौवालीस हज़ार नहीं चार हज़ार चार सौ तिरालीस लोगों का प्रमोशन अब जाके हुआ है। नौ हज़ार वैकेंसी है, कहीं ना कहीं पच्चीस सौ सौ तीन तीन हज़ार लोग कॉमन हैं जो lekhpal की भी परीक्षा क्वालिफाई किए हैं और यूपीएसआई का भी परीक्षा क्वालिफाई किए हैं, तो यूपीएसआई के लिए DV करवाएंगे, वो lekhpal में क्यों जाएंगे? जिनका लोअर पीसेज निकला वो का वो का करने के लिए lekhpal में जाएंगे। जो एनटीपीसी का इतना धड़ल्ले से रिजल्ट आ रहा है तो एनटीपीसी ज्वाइन करेंगे, वो क्या करने के लिए, भीड़ बढ़ाने के लिए क्यों lekhpal में आएंगे भैया? lekhpal में सैलरी भी कम है, एनटीपीसी केंद्र सरकार की नौकरी है, ठीक है, रेलवे कितनी अच्छी नौकरी है, वो क्यों आएंगे lekhpal में?
रही बात जूनियर असिस्टेंट की, सात सौ लोग कॉमन है। यूपी पीसीएस में पचहत्तर लोग कॉमन है। प्राइमरी टीचर में अड़सठ सौ में बारह सौ लोग कॉमन है। अदर तीन सौ लोग कॉमन है। कहीं ना कहीं ये लोग जो धांधली हुई है इसे मैनेज करेंगे, ठीक है। कट ऑफ बहुत हाई नहीं जाने वाली है। जो बता रहे हैं पचासी प्लस जाएगी, उनका स्क्रीनशॉट रख रख लीजिए, ठीक है। उनका स्क्रीनशॉट इसलिए रख लीजिए और कमेंट करके बता दीजिए, जिस दिन पचासी प्लस जाएगी उस दिन मैं बहुत गाली दूंगा, ठीक है। उन्हें ऐसा बता दीजिए। बहुत भाई हैं जो उल्टा सीधा कमेंट में लिखते हैं, कोई बात नहीं, आप लोग गाली दे सकते हो, लेकिन मैं गाली नहीं दूंगा, मैं आपको गाली नहीं दूंगा, ठीक है। रही बात रिज़ल्ट की, डीवी कब तक होगा? डीवी दीपावली के बाद होगा। रही बात रिज़ल्ट की, तो ये मार्च के बाद ही रिज़ल्ट आने की संभावना है, इससे पहले रिज़ल्ट नहीं आएगा। अगर डीवी जल्दी हो जाता है, डीवी अगर जल्दी हो जाता है तो दो या तीन महीने के अंदर रिज़ल्ट आ जाएगा, ठीक है। कुछ लोग कोर्ट में गए हैं, हमें तो नहीं लगता है अभी तक कोई फाइल रिट हुई है, कोई फाइल रिट नहीं हुई है। बाकी स्कैनिंग का कार्य शुरू हो गया है, इसी सप्ताह से स्कैनिंग का कार्य शुरू हो गया है, ठीक है। तो जल्द अगर स्कैनिंग जल्दी हो जाएगा तो जल्दी से जल्दी जब कापी जच जाएगी तो रिज़ल्ट आने की संभावना, डीवी की कट ऑफ आने की संभावना जल्दी हो जाएगी, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन की नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे आपको ऑथेंटिक जानकारी मिलती है, कोई फेक न्यूज़ में नहीं बनाता। अगर कोई जानकारी आई रहती तभी मैं बताता हूँ। मुझे बहुत बेकार लगा जब बड़े बड़े चैनल वाले अभी भी बता रहे हैं कि पचासी प्लस जाएगी, ठीक है। हमें बहुत ख़राब लगता है भैया, इतना नहीं जाने वाली है, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।